हे एवरीवन, मैं हूं गौरव मिश्रा और आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains के एक बिल्कुल ही नए सेशन के अंदर, जहां पे आज हम क्लास 11th की Maths को और आगे बढ़ाने वाले हैं। और इस वीडियो के अंदर आज हम देखने वाले हैं binomial theorem को थोड़ा सा और पढ़ेंगे। याद होगा जो पिछली वीडियो थी वहां पे मैंने आपको binomial theorem का इंट्रोडक्शन दिया था और वीडियो के एंड में कहा था कि एक और थियोरेटिकल वीडियो लेकर आऊंगा जिसमें कुछ बची हुई बातें आपको बताऊंगा। तो ये जो वीडियो है उसी चीज़ पे फोकस्ड है। थोड़ी सी बातें रह गई थी, उन्हीं बातों के लिए मैंने एक अलग सी वीडियो बना दी है क्योंकि इंपॉर्टेंट बातें हैं, ज़्यादा बातें नहीं हैं, ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं, ज़्यादा रिजल्ट्स नहीं हैं, पर हाँ कुछ हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उन्हीं चीज़ों का डिस्कशन जो है अपन इस वीडियो के अंदर करेंगे। तो I hope कि सेशन का टारगेट आप लोगों को क्लियर है। ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं होगी, छोटी सी वीडियो होगी, लेकिन काफ़ी इफेक्टिव और इंपॉर्टेंट वीडियो होगी। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि Magnet Brains वो प्लेटफॉर्म है जो आपको एजुकेशन प्रोवाइड करवाता है फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि यहाँ पे आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद बाकी चैप्टर्स पढ़ने के लिए किसी तरीके का पेमेंट नहीं करना है, किसी तरीके का सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। सारी चीज़ें आपके लिए यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। साथ में Magnet Brains आपके लिए लाता है बुक्स और ई बुक्स, जिनको आप अवेल कर सकते हैं इस वीडियो में दिए गए एक फॉर्म के लिंक से। अपनी डिटेल्स उनमें भरिए और Magnet Brains की टीम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेगी। जो बुक्स और ई बुक्स हैं इनको हमने multiple choice question, theory, sample paper और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बुक्स में क्लासीफाई किया है। क्वालिटी ऑफ कंटेंट में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया है, जो कि बेस्ट पॉसिबल हो सकता है वो उसमें है। तो चलिए इन्हीं पॉजिटिव नोट पे स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। बस एक और बात सुन लीजिए, अगर आप इसी तरीके से इसी वीडियो की तरह class 11th के Maths के बाकी सारे चैप्टर्स के भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो वापस से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां पे प्लेलिस्ट के लिंक है, आप उस पर क्लिक करें और आपके सामने सारे वीडियो सीक्वेंस में आ जाएंगे। फिर जिस भी वीडियो को आपको देखने का मन हो वहां से देख लीजिएगा। कॉन्सेप्ट क्लैरिटी की गारंटी मैं आपको 100% प्रोवाइड करता हूं। चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं सेशन को और आते हैं कि सर कौन से ऐसे रिजल्ट्स आप हमको बताने वाले हैं आज इस वीडियो में, जरा बताइए। चलिए देखिए, तो पहले तो रिजल्ट्स बताने से पहले वापस से हम बाइनोमियल एक्सपांशन को लिखेंगे। हम जो जनरल फॉर्म कल लिखे थे, जो उस चीज़ को समझे थे लास्ट वीडियो में, उसी चीज़ को हम आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, तो अगर मैं आपसे कहूँ कि जनरल फॉर्म लिखिए तो आप भी अपनी कॉपी में लिखने की कोशिश कीजिए, मैं भी यहाँ पे बोर्ड पे लिखने की कोशिश करता हूँ, देखते हैं कि दोनों का मैच होता है कि नहीं होता है। तो मैंने शुरुआत की थी कि मान लीजिए a प्लस बी वेरिएबल है और यहाँ पे पावर है n, तो इसका जनरल फॉर्म होता है एन सी ज़ीरो ए की पावर n, b रहता नहीं है। अब मैं आपको डिटेल में नहीं समझाऊंगा कि कैसे आया था, मैंने सब समझा चुका है, तो डायरेक्ट रिजल्ट यूज करूंगा। फिर होता है एन सी वन ए की पावर एन माइनस वन और बी की पावर वन, फिर आता है आपके पास एन सी टू और फिर आता है ए की पावर एन माइनस टू और फिर आता है बी की पावर टू। ऐसे ही अगला टर्म होता है एन सी थ्री, यहाँ पे आता है ए की पावर एन माइनस थ्री और यहाँ पे बी की पावर आती है थ्री। और आप कुछ इस तरीके से जो हैं चलते चले जाते हैं, रुकते नहीं हैं। और लास्ट टर्म जो होता है वो होता है एन सी एन, ए की कुछ पावर नहीं रहती है और सारी पावर बी पे चली जाती है। ये आपका जनरल फॉर्म था जो हमने कल पढ़ा था। बच्चों इस जनरल फॉर्म में एक हम सब्स्टिट्यूशन करेंगे, एक रिजल्ट बनाना चाहते हैं और रिजल्ट ऐसे बनाएंगे, देखिएगा ध्यान से। जहां पे ए है उसकी वैल्यू आप वन डाल दीजिए और जहां पे बी है आप उसकी भी वैल्यू वन डाल दीजिए। ये रिजल्ट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो आप यहां पे करने वाले हैं। ये जनरल फॉर्म में आप क्या करेंगे, ए की वैल्यू भी वन डाल देंगे और बी की वैल्यू भी आप कितनी डाल देंगे, वन डाल देंगे। जहां जहां ए है वहां वन डाल दीजिए, जहां जहां बी है आप वहां पे भी वन डाल दीजिए। और ये इंफॉर्मेशन तो आपको होगी ही कि वन पे कुछ भी पावर हो आंसर हमेशा कितना बनता है, वन ही बनता है। अगर वन पे पावर एन हो या वन पे पावर एन माइनस वन हो या वन पे पावर थ्री हो या वन पे पावर फोर हो, आंसर हमेशा कितना बनेगा, वन बनेगा। तो वन पे पावर चढ़ा के कोई फायदा होता नहीं है। तो इस बात का भी हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। चलिए सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड में डालते हैं, ए प्लस बी है तो यहां पे वन प्लस वन हो गया और पावर क्या है, एन की, ठीक है। यहां पे देखिएगा, यहां पे एन सी जीरो है, जहां ए है इस ए की जगह वन की पावर क्या आ गई, एन आ गई, क्लियर है। फिर अगला टर्म है आपके पास एन सी वन, यहां पे भी ए है, इस वन ए की जगह वन डाल दिया, ऊपर पावर आपके पास एन माइनस वन है। यहां पे बी है, बी की जगह अभी आपने कितना डाल दिया, वन डाल दिया। हर जगह सब्स्टिट्यूशन करना है बच्चों। फिर आपके पास यहाँ पे एन सी टू है, वापस से आपने यहाँ पे ए की जगह वन डाल दिया और ऊपर पावर क्या है, एन माइनस टू है। यहाँ पे बी है, बी की जगह आपने वन डाल दिया और ऊपर पावर क्या है, टू है, ठीक है। अगले टर्म पे आइए, वापस से यहाँ पे देखिएगा एन सी थ्री है, यहाँ पे ए है तो ए की जगह पावर क्या डाल दिया, ए की जगह तो वन डाला और पावर एन माइनस थ्री है। यहाँ पे बी क्यूब है, बी की जगह वन और पावर है थ्री। इसी प्रोसेस को अपन कंटिन्यू करते गए और लास्ट टर्म पे आए तो भैया लास्ट टर्म जो है कुछ ऐसा है, एन सी एन है और यहाँ पे बी की पावर एन है, तो यहाँ पे हम वन की पावर क्या कर देते हैं, एन कर देते हैं, क्योंकि बी की वैल्यू तो हमने एन ले रखी है। अब सुनिए, तो यहां पे वन प्लस वन क्या हो गया, टू की पावर एन हो गया। वन प्लस वन क्या हो गया, टू की पावर एन हो गया। वन प्लस वन टू होता है, पावर एन है। अब इधर देखना, मैंने आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग में बता दिया था कि वन पे कुछ भी पावर चढ़ाना कोई मतलब का काम नहीं होता है। तो यहां पे बचेगा क्या, यहां पे एन सी जीरो बचेगा।
ये वन पे एन पावर चढ़ाया है। यार वन पे कुछ भी पावर चढ़ा के कुछ नहीं मिलना है तो इस टर्म को हटा ही दो, क्योंकि देखो वन पे पावर चढ़ाओगे आप एन का, इस चीज को समझो पहले, वन पे पावर चढ़ाओगे एन का, आंसर क्या मिलेगा? आंसर वन मिलेगा। अब इस वन को एन सी जीरो से मल्टीप्लाई भी कर दोगे तो क्या हो जाना है? कुछ नहीं हो जाना है, आपको एग्जैक्टली वापस से एन सी जीरो ही मिल जाएगा। सिमिलरली यहां पे आइए, यहां पे आपके पास एन सी वन लिखा है, ये वन पे पावर एन माइनस वन है, कुछ होगा क्या? नहीं होगा, वन मिलेगा। और यहां पे वन है, वो मल्टीप्लाई होके भी क्या मिल जाएगा? कुछ नहीं होना है। वहां से एक्चुअल फाइनल इफेक्टिव चीज क्या बचेगी? एन सी वन बचेगी। ऐसे ही आप अगले टर्म में आते हैं तो यहां पे देखिए एन सी टू है और उसके बगल में जो चीजें हैं वो तो सब जगह वन है, वन पे कुछ भी पावर चढ़ाओ कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, इफेक्टिवली आपको एन सी टू मिलेगा। ऐसे ही नेक्स्ट टर्म में देखिए आपके पास इफेक्टिवली एन सी थ्री बचेगा, उसके अगले टर्म की बात करूं तो इफेक्टिवली एन सी फोर बचेगा, उसके अगले टर्म की बात करूं तो इफेक्टिवली एन सी फाइव बचेगा, और इस तरीके से आप चलते चले जाएंगे। कहां तक जाएंगे? लास्ट टर्म तक। भाई लास्ट टर्म क्या है? लास्ट टर्म एन सी एन है। बच्चों यही रिजल्ट जनरेट होके आता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। तो अगर मैं इस रिजल्ट को समराइज करूं, इसको अच्छे से दिखाऊं आपको, तो इसको मैं ऐसे लिखूंगा, L H S R H S को थोड़ा सा एक्सचेंज कर देता हूं, आर एच एस को एल एच एस में लिखता हूं, एल एच एस को आर एच एस में लिखता हूं, तो रिजल्ट कुछ ऐसा बनता है, N C one plus N C two plus N C three plus N C four plus N C five plus, इसको कंटिन्यू करते जाओ, एन सी सिक्स कहां तक जाओ? लास्ट टर्म तक। तो लास्ट टर्म क्या है? एन सी एन है। इससे पहले के भी कुछ टर्म आप लिख सकते हैं, जैसे N C N minus two, फिर आ जाएगा N C N minus one, ये लास्ट के टर्म से, और लास्ट टर्म एन सी एन, और फाइनल रिजल्ट कितना बनेगा? टू की पावर एन बनेगा। ये पहला रिजल्ट आता है जो कि binomial theorem में आपको ध्यान रखना है, आपको याद रखना है, और कैसे मैंने डिराइव किया है वो भी याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में वो डायरेक्ट ये रिजल्ट आपसे पूछते हैं। तो देख लीजिए क्या प्रोसेस अपन ने अपनाया जिससे हम इस रिजल्ट को प्रूव कर पाए। ये सबसे पहला रिजल्ट है, नंबर वन रिजल्ट है जो हमने इस वीडियो के अंदर प्रूव किया। ऐसे कुछ और रिजल्ट्स अपन इस वीडियो के अंदर ही प्रूव करने वाले हैं। तो पहले देख लीजिए क्या इसमें कहीं पे कोई कंफ्यूजन आपको लग रहा है, क्या नहीं लग रहा है? चलिए बहुत अच्छी बात है ये अगर आपको नहीं लगता है तो। बच्चों थोड़ा सा चीजें और एक्सटेंड करते हैं अपन, वापस से जनरल फॉर्म लिखेंगे और एक और नया रिजल्ट अपन प्रूव करेंगे। आ जाइए देखिएगा बोर्ड पे देखिएगा। चलिए जनरल फॉर्म अपन वापस से लिखते हैं। भाई क्या है अपने पास general form, a plus B की पावर एन है, और रिजल्ट अब मैं समझाऊंगा नहीं, डायरेक्ट लिखूंगा जनरल फॉर्म। भाई बहुत मेहनत की थी मैंने इंट्रोडक्शन वीडियो में समझाने की। एन सी जीरो, ए की पावर हो गई एन, बी तो यहां पे रहता नहीं है तो मैंने हटा दिया, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं अपन एन सी वन पे यहाँ पे ए की पावर रहती है एन माइनस वन, और यहाँ पे यार इसको बहुत छोटा ही लिख रहा हूँ मैं, ना थोड़ा सा नीचे लिखता हूँ लेकिन अच्छे से लिखता हूँ क्योंकि दिखना भी तो चाहिए। ए प्लस बी है, पावर आपके पास एन है, ठीक है। क्या बनता है, सबसे पहले एन सी जीरो बनता है, ए की पावर एन बनता है, फिर आपके पास एन सी वन बनता है, फिर ए की पावर जो है एन माइनस वन बनता है और यहाँ पे बी इकलौता बैठता है, फिर यहाँ पे एन सी टू बनता है, यहाँ पे ए की पावर आपके पास एन माइनस टू बनेगा जबकि बी की पावर टू बनती है। उसके बाद आपके पास एन सी थ्री बनेगा, यहाँ पे ए की पावर एन माइनस थ्री बनती है और बी की पावर थ्री बनती है। ऐसे ही आप कंटिन्यू करेंगे, बहुत टेढ़ा लिख रहा हूँ क्या मैं, चलो अब चला लो, काम चला लो। ऐसे ही मैं एन सी फोर लिखता हूँ, यहाँ पे ए की पावर एन माइनस फोर बचती है, बी की पावर फोर बचती है। और ऐसे ही आप जाओगे बच्चों तो अगला टर्म, अगला टर्म, अगला टर्म, बहुत सारे ऐसे टर्म आप लिख सकते हो, कोई कमी नहीं है, बहुत सारे टर्म आप लिख सकते हैं, नो डाउट, ठीक है। सर आप एंडिंग टर्म क्यों नहीं लिख रहे हैं? तो यहाँ पे एक्चुअली एक रीजन है कि मैं एंडिंग टर्म क्यों नहीं लिख रहा हूं, क्योंकि एक्चुअली पता है यहाँ पे जो मैं काम करने वाला हूं, यहाँ पे थोड़ा इवन और ऑड का चक्कर आएगा। किसका चक्कर आएगा? इवन और ऑड का। और मुझे नहीं मालूम कि जो मेरा लास्ट है वो इवन है या ऑड है, तो मैं ये मानते हुए चल रहा हूं, मतलब मैं जो चीज़ प्रूव करना चाह रहा हूं, मैं कुछ इसको ऐसे प्रूव करना चाह रहा हूं कि ये नंबर ऊपर वाला इवन हो या नंबर ऊपर वाला ऑड हो, मेरा रिजल्ट हमेशा काम करे। तो मैं उस तरीके से यहाँ पे बात कर रहा हूं, इसीलिए मैंने लास्ट टर्म को नहीं लिखा। इनफैक्ट उसकी जरूरत भी नहीं है, जितने टर्म्स मैंने लिख दिए हैं इसी में आप चीज़ें क्लियर कर लेंगे। यहाँ पे एक और चीज़ आपको बता दूं कि बच्चों जीरो जो होता है एक इवन नंबर होता है, ये ऑड नंबर नहीं होता है। अगर आपको ये बात मालूम थी तो आप खुशकिस्मत थे, नहीं मालूम थी तो आज याद रखिएगा कि yes zero is a even number. क्यों है जीरो इवन नंबर? तो जीरो इसलिए इवन नंबर है क्योंकि जीरो को आप टू से डिवाइड कर सकते हैं। भाई टू जीरो जा जीरो होता है, आप जानते हैं जिस चीज को आप टू से डिवाइड कर सकते हैं वो इवन होता है। Zero is an even number, two is an even number, four is an even number, ठीक है। तो ये बातें थोड़ा सा दिमाग में ध्यान रखिएगा। याद है लास्ट केस में भी हमने सब्स्टिट्यूशन किया था बच्चों, इस केस में भी हम सब्स्टिट्यूशन करेंगे। सब्स्टिट्यूशन करने से पहले एक और चीज बता देता हूं, जब भी जीवन में माइनस वन पे इवन चढ़ाते हो, माइनस वन पे इवन चढ़ाते हो, इवन नंबर चढ़ाते हो तो आंसर प्लस वन बनता है। अरे सर हमको मालूम है, फिर भी सुन लो। और माइनस वन पे अगर आप ऑड चढ़ाते हो तो आपको माइनस वन मिलता है। तो ये इंफॉर्मेशन तो आपको होगी ही, नहीं थी तो मैंने दे दी। माइनस वन पे अगर इवन नंबर चढ़ाएंगे तो पावर प्लस वन मिलेगा, माइनस वन पे ऑड नंबर चढ़ाएंगे तो आपको आंसर माइनस वन मिलेगा। ध्यान रहेगी बात। चलो शानदार, आ जाओ। तो बच्चों यहां पे अब करेंगे अपन बहुत ही खतरनाक वाला सब्स्टिट्यूशन, मजा आ जाएगा आपको। सर ऐसा क्या सब्स्टिट्यूट कर दोगे आप, तो सुनते जाना बच्चों। सब्स्टिट्यूशन यहां पे ये करेंगे जहां पे a है वहां पे हम प्लस वन को डाल देंगे और जहां पे b है वहां पे हम माइनस वन को डाल देंगे। ये हम यहां पे खतरनाक काम करने वाले हैं। जहां पे a है वहां पे हम प्लस वन को डाल देंगे और जहां पे b है वहां पे हम माइनस वन को डाल देंगे। अरे बोलो दिक्कत है क्या? नहीं है। चलो आ जाओ। तो भैया a की जगह वन, b की जगह माइनस वन, चलो कर देते हैं इनपुट। A की जगह वन कर दिया अपन ने, b की जगह माइनस वन, तो वन, ये बीच में प्लस साइन था, b की जगह हो चुका है माइनस वन, ये ब्रैकेट ऐसा क्लोज और ऊपर पावर किसकी है, n की। समझ आया? A की जगह वन, b की जगह माइनस वन। एलएचएस में भैया यही काम आरएचएस में करेंगे तो यहाँ पे एन सी जीरो है, a की जगह प्लस वन है, अरे a तो अच्छा है, वन की पावर क्या हो गया, n हो गया, प्लस साइन, यहाँ पे एन सी वन है, सर a की पावर n minus one, तो सर वन की पावर n minus one, और सर b इकलौता बैठा है, सर b तो माइनस वन है, तो यहाँ पे माइनस वन डाल दीजिए आप, परेशानी तो नहीं। चलिए अगला टर्म है बच्चों एन सी टू वाला, तो यहाँ पे जो एन सी टू वाला टर्म है उस पर देखिएगा a की पावर n minus two, तो सर वन की पावर कितनी हो गई, सर n minus two हो गई, b की पावर टू है, सर b तो माइनस वन है, तो सर माइनस वन की पावर कितनी हो गई, टू हो गई। क्लियर है? इसका अगला टर्म है सर आपके पास एन सी थ्री, यहाँ पे सर a की पावर n minus three है, तो सर वापस से वन की पावर n minus three हो गई, और सर b की पावर थ्री है, यानी कि सर माइनस वन की पावर थ्री हो गई। सर ऐसे ही अगला टर्म है एन सी फोर वाला, इसको भी लिख दीजिए प्लीज। तो अगला टर्म है एन सी फोर, ए की पावर n minus four है, तो वन की पावर सर n minus four हो गई, और सर बी की पावर फोर है, यानी कि सर माइनस वन की पावर फोर हो गई, और सर ऐसे डॉट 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 लगा दीजिए कि ऐसे ही बहुत सारे टर्म आगे जाके होंगे। ठीक है, चलिए सर अब इधर सुनिए, इधर सुनिए, बोर्ड पे देखिएगा। अब यहां पे बच्चों इसको सॉल्व करोगे तो देखो वन है और माइनस वन है, सर आपस में कैंसिल होके जीरो बना देंगे। सर जीरो की पावर एन क्या होती है, सर जीरो होती है, तो मुझे ऐसा लगता है लेफ्ट हैंड साइड को जीरो लिख दूं तो इसमें आप लोगों को ज्यादा मतभेद नहीं होना चाहिए कि सर लेफ्ट हैंड साइड में जीरो कहां से आ गया। अरे वन और माइनस वन आपस में कैंसिल हो गया तो क्या हो गया, जीरो बचा, और ऊपर पावर एन है, जीरो की पावर कुछ भी लगाओ आंसर तो जीरो ही बनेगा। अब कहानी इधर सुनना भाई, यहां पे आपके पास एन सी जीरो है, सर वन की पावर एन, यार पॉजिटिव वन में कुछ भी पावर चढ़ाओ आंसर तो वन आता है, तो क्या उसको लिखने का कोई सेंस है वन की पावर एन का? सर कोई सेंस नहीं है, तो हटा दीजिए। और इफेक्टिव क्या आया, इफेक्टिव वहां से सिर्फ और सिर्फ एन सी जीरो आया। अब अगर मैं अगले टर्म की बात करूं तो अगला टर्म यहां पे देखिएगा, एकदम ध्यान से देखिए पहले तो सर यहां पे प्लस है और सर यहां पे माइनस है, चलो बाद में बात करेंगे अपन। यहां पे प्लस है सर, यहां पे एन सी वन है सर, यहां वन पे एन माइनस वन पावर चढ़ा है सर, वापस से उसका कोई सेंस नहीं है, कोई मतलब नहीं है, बिल्कुल सही कह रहे हो। तो सेंस है इस माइनस वन का, ये इसका सेंस है, बहुत सेंस है क्योंकि ये साइन चेंज करेगा, पर इस वन की पावर एन माइनस वन का कोई सेंस नहीं है। तो इफेक्टिवली यहां से मैं एन सी वन लिखूंगा और जो बच गया है माइनस वन मैं उसको लिखूंगा, बाकी कहानी मैं नहीं देखूंगा। चलो उसका अगला टर्म देखो भाई, उसका अगला टर्म है सर एन सी टू, दिख गया आपको, दिख गया सर। वापस से वन की पावर एन माइनस टू है सर, कोई सेंस नहीं है, लेकिन सर ये जो माइनस वन का होल स्क्वायर है इसका बहुत सेंस है, और सर आपने हमें सिखाया है कि नेगेटिव पे अगर इवन चढ़ता है तो पॉजिटिव हो जाता है, तो माइनस वन पे अगर इवन चढ़ा तो प्लस वन होगा, तो सर ये माइनस वन का होल स्क्वायर क्या कर दो सर आप, प्लस वन कर दो। ये चीज समझ में आई। अगला टर्म सर ऐसे ही देखेंगे हम तो सर यहाँ पे एन सी थ्री है, सर वन पे एन माइनस थ्री है, नो सेंस, कोई मतलब नहीं है उसका। लेकिन सर ये जो माइनस वन पे थ्री है, सर माइनस वन पे ऑड पावर चढ़ी है, थ्री एक ऑड नंबर है, और आपने हमें स्टार्टिंग में बताया कि माइनस पे ऑड चढ़ना मतलब आपको नेगेटिव आंसर मिलेगा, तो भाई माइनस वन पे ऑड चढ़ाया तो आंसर आपको माइनस वन मिलेगा, तो इस तरीके से आपको माइनस वन मिल गया। ऐसे ही कहानी थोड़ी सी और आगे बढ़ती है और अगला है आपके पास एन सी फोर। अब इधर देखिए वन पे N minus four, no sense, और माइनस वन पे पावर फोर, भाई माइनस वन पे इवन पावर तो क्या बन जाएगा सर, प्लस वन बन जाएगा। तो थोड़ी सिचुएशन आपको क्लियर हो रही होगी। और यहाँ पे ऐसे डॉट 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 अपन बना देते हैं और टर्म्स के लिए, देखते जाइएगा। सर यहाँ पे जीरो है, सर यहाँ पे एन सी जीरो है, सर ये देखिए ये प्लस और ये माइनस, प्लस माइनस माइनस कर दूं एन सी वन, और सर ये माइनस का काम तो इस साइन को बस माइनस बनाना था, वन लिख के क्या ही कर लोगे, हटा दो सर, तो हटा दिया हमने। अब यहाँ पे देखिएगा सर यहाँ पे प्लस है और अंदर भी वन भी प्लस वाला है, तो इतना कोई इशू नहीं होगा सर, इफेक्टिवली अपने पास एन सी टू आ जाएगा। ऐसे ही इधर देखो प्लस है माइनस है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और यहाँ पे एन सी थ्री बचेगा। अरे ये चीज समझ आई कि नहीं, प्लस माइनस माइनस होगा, वन क्या ही लिखोगे तो माइनस एन सी थ्री होगा। ऐसे ही अगला टर्म है सर एन सी फोर। इस तरीके सर कुछ टर्म्स आपने लिखे हैं। अब इन टर्म्स का एनालिसिस कीजिए, सोचिए, देखिए जरा, जब नीचे इवन नंबर है, जब C zero, जैसे देखो मतलब समझो जो C के नीचे नंबर लिखा है पूरा सिचुएशन उस पर डिपेंड कर रहा है, पूरा सिचुएशन किस पे डिपेंड करता है, जो नंबर C के नीचे लिखा है। तो भैया C के नीचे जीरो लिखा है, इवन लिखा है, तो जब इवन वाला टर्म आ रहा है तो जो एनसीआर वाला टर्म है वो पॉजिटिव है। जब नीचे वन है यानी कि ऑड है तो एनसीआर वाला टर्म नेगेटिव है। जब नीचे इवन है तो पॉजिटिव है, जब नीचे ऑड है तो नेगेटिव है, जब इवन है तो पॉजिटिव है। तो पैटर्न समझ गए, यानी कि अगला क्या आएगा NC4 के बाद, NC4 के बाद सर NC5 आएगा। अरे सर ऑड है तो माइनस लगा दीजिए। सर अगला क्या आएगा, सर NC6 आएगा, सर इवन है तो पॉजिटिव लग गया। सर अगला क्या आ जाएगा, माइनस एन सी सेवन आ जाएगा। सर अगला क्या आ जाएगा, सर प्लस एन सी एट आ जाएगा। और सर ऐसे ही ये गाड़ी चलती चलेगी, जहां तक जा सकती है वहां तक जाएगी। तो यहां पे ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट सीखने वाली थी जो आपको मैंने दिखाई है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इंपॉर्टेंट पता है, हमारा मन कर रहा है अरे सर देखो लेफ्ट हैंड साइड क्या है, जीरो है, सर राइट हैंड साइड में कुछ चीजें नेगेटिव है, कुछ चीजें पॉजिटिव है। सर क्या हो अगर मैं नेगेटिव को पॉजिटिव बना दूं? सर नेगेटिव को कैसे पॉजिटिव बनाओगे? तो भैया जितने नेगेटिव वाले टर्म है उसको राइट से लेफ्ट में भेज दूं। अरे पैटर्न समझो भैया, जितने नेगेटिव वाले टर्म है उनको राइट से लेफ्ट में भेज दूं तो वो नेगेटिव वाले जब लेफ्ट से राइट जाएंगे तो पॉजिटिव बन जाएंगे। गलत बोल रहा हूं क्या? नहीं सर, गलत तो आप नहीं बोल रहे हो। तो चलो इस चीज को अपन करते हैं, आ जाओ। सबसे पहला टर्म देखते जाना, माइनस एन सी वन है, तो अगर वो इस तरफ आएगा तो पॉजिटिव एन सी वन हो जाएगा। हाँ सर, तो चलो राइट से लेफ्ट में लाए तो पॉजिटिव का एन सी वन बना। अरे ये क्लियर है कि कैसे पॉजिटिव का एन सी वन आया, परेशानी तो नहीं। ऐसे ही अगला देखो माइनस एन सी थ्री, इसको ले आओ तो इसको अपन ले आएंगे बच्चों, तो इधर पॉजिटिव का एन सी थ्री बनेगा। बिल्कुल सही बात है सर। सर उसको भी ले आइए तो सर यहां पे एन सी फाइव बनेगा। अरे बोलो हाँ कि ना? अरे सर हाँ। ऐसे ही माइनस एन सी सेवन को ले आओ तो पॉजिटिव एन सी सेवन बनेगा। और इसी चीज को कंटिन्यू कर दो, dot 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 का मतलब है जितने भी ऑड वाले हैं वो सब आ गए। सर उस तरफ कौन से बचे? तो सर उस तरफ इवन वाले बचे। सर उस तरफ कौन से बचे? सर उस तरफ कौन से वाले बचे? इवन वाले बचे। सर ऑड वाले तो इस तरफ आ गए, तो इवन वालों को उस तरफ भेज दो। देखो सर भेजो क्या, वो तो वहीं पे है। यहां पे आपके पास क्या है सर, एन सी जीरो है सर, यहां पे फिर क्या है सर, फिर एन सी टू है, फिर क्या है सर, फिर अपने पास सर एन सी फोर है, और फिर क्या है सर, फिर अपने पास एन सी सिक्स है। तो सिचुएशन कुछ ऐसी होती है कि जो ऑड वाले भाई साहब हैं उनका सम और जो इवन वाले भाई साहब हैं उन सबका सम क्या होता है, बराबर होता है। आप यहां पे आपके सामने मैंने प्रूव किया, देखिए ये एक अनदर इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो आपको याद रखना है और एग्जाम में ये प्रूव करने को आता भी है कि भैया ये चीज आप प्रूव करके दिखाइए binomial theorem की मदद से। तो हमने प्रूव करके दिखाया कि N C one, N C three, N C five plus N C seven, यानी सब ऑड वाले भाई साहब किसके बराबर होते हैं, आपके इवन वाले भाई साहब के सम के बराबर होते हैं। लेकिन पता है एग्जाम में एक और क्वेश्चन आता है, अरे इक्वल तो कर दिया लेकिन वैल्यू क्या है इन सब की। तो अब अगला सवाल आता है कि इनकी वैल्यू निकाल के दिखाओ। वैल्यू निकालना बहुत आसान काम है, देखते जाना, बोर्ड पे फोकस से देखते जाना। भाई ये सारे ऑड वाले, ये सारे इवन वाले, वैल्यू क्या है, सेम है, इक्वल टू है बीच में, हाँ सर इक्वल टू है। तो मैंने बोला अरे भाई वैल्यू अगर सेम है, अरे भाई अगर वैल्यू सेम है तो दोनों साइड की वैल्यू को क्या ले लूं, एक्स ले लूं। क्या बोला मैंने, अरे भाई वैल्यू अगर सेम है तो दोनों को क्या ले लो, एक्स ले लो। ये पूरा आपका कौन है, ऑड वाला, ये पूरा कौन है आपका, इवन वाला। दोनों की वैल्यू मैंने क्या ले ली, सेम ले ली, और कितनी ले ली, मैंने एक्स ले ली। अरे ये समझ में आया कि नहीं आया सर? आया ना। तो यहां पे अपन लिखेंगे ऑड वाला क्या है, ऑड वाला, इसको अगले पेज में लिखते हैं, आ जाओ। हम लिखेंगे कि हमारे पास जो ऑड वाली चीजें थी, ऑड वाली सर एन सी वन थी सर, फिर एन सी थ्री थी सर, फिर एन सी फाइव थी। अब कितने टर्म्स लिखूं समझ आ गया सर। इसकी वैल्यू आपने कितनी ले ली है सर, इसकी वैल्यू तो आपने एक्स ले ली है, बिल्कुल सही बात। और सर आप बोल रहे हो कि इवन वाले का भी एक्स ले लो, हाँ मैंने बोला है क्योंकि दोनों सेम है। तो sir N C zero, sir N C two, sir N C four, sir आप बोल रहे हो इसका भी एक्स ले लो, हाँ मैं बोल रहा हूं इसका भी एक्स ले लो, भाई दोनों सेम है ना तो दोनों का एक्स ले लिया। और फिर जो सबसे पहला रिजल्ट मैंने डिराइव किया था, मैं इस रिजल्ट पे आया। ये सबसे पहला रिजल्ट तो मैंने आपके सामने डिराइव किया था, मैं इस रिजल्ट पे आया। तो मैंने बोला कि इस रिजल्ट को लिखते हैं, चलो। तो अगर अपन पहले रिजल्ट को लिखेंगे तो पहला रिजल्ट क्या था, देखना जरा। पहला रिजल्ट था N C zero plus N C one plus N C two plus N C three plus N C four plus N C five, ये आपका, फिर उसके बाद प्लस एन सी सिक्स। और कहानी ऐसे जा रही थी सर, कहां तक जा रही थी कहानी, आप इसका लोड मत लीजिए। आंसर क्या था फाइनल ये बताया, तो सर आंसर फाइनल था टू की पावर एन। कहां तक कहानी जा रही थी इसका लोड आप मत लीजिए, आंसर क्या था फाइनल वो बताइए, तो आंसर था टू की पावर एन। अब सुनना, ये जितने भी टर्म्स आपने लिखे हैं, ये आपका पहला रिजल्ट है जो आपने प्रूव कर चुका है। जितने भी टर्म्स आपने यहां पे लिखे हैं इसमें से कुछ इवन है और कुछ ऑड है। सुनते जाना भाई, जितने भी टर्म्स यहां पे मैंने लिखे हैं इसमें से कुछ इवन है और कुछ ऑड है। तो मैं कहता हूं इवन वालों का ग्रुप बना लो और ऑड वालों का ग्रुप बना लो। क्या गलत बोलता हूं? सही बोल रहा हूं। तो चलो इवन वालों का ग्रुप बनाएंगे और ऑड वालों का ग्रुप बनाएंगे। तो सबसे पहले इवन वालों को चुनते हैं। तो इवन है अपने पास एन सी जीरो, फिर है अपने पास एन सी टू, फिर है अपने पास एन सी फोर। ये अपन ने किसकी ग्रुपिंग बना ली भैया? इवन वालों की ग्रुपिंग बना ली। कहां तक जाता है हमको क्या मालूम, क्या लेना देना। ऐसे ही ऑड वालों की ग्रुपिंग बना लो। ऑड है एन सी वन, फिर है एन सी थ्री, फिर है एन सी फाइव। ऐसे अपने ऑड वालों की ग्रुपिंग है। और ये कितने के बराबर है दादा? ये सम तो टू की पावर एन के बराबर है, इवन वाले ऑड वाले। अब ध्यान से सुनना। अरे सर आपने तो बोला था इवन वालों की वैल्यू क्या ले लो, एक्स ले लो सम वाली, और सर ऑड वाली की भी वैल्यू क्या ले लो, एक्स ले लो। आपने ऐसा बोला था? हाँ यार बोला तो था, गलत भी नहीं बोला था। इवन वालों को क्या ले लो, सम का क्या ले लो, एक्स ले लो, और सर ऑड वालों का भी क्या ले लो, एक्स ले लो। अरे सर कमाल हो गया, यानी कि सर इतनी जो बड़ी चीज है इसकी जगह क्या हम सिर्फ एक्स लिखेंगे? हाँ जी, इतनी बड़ी चीज की जगह सिर्फ आप क्या लिखेंगे, एक्स लिखेंगे। सर इतनी बड़ी जो चीज है सर इसकी जगह भी सिर्फ क्या हम एक्स लिखेंगे? हाँ भाई क्या गलत है, वैल्यू आपने सेम ले रखी है ना, क्योंकि हमने तो प्रूव करा था वो दोनों इक्वल है, याद है ना पिछले पन्ने में पहले अपन ने इतनी मेहनत से प्रूव किया कि वो दोनों इक्वल है और दोनों की वैल्यू अपन ने एक्स ले ली। तो यहाँ पे इवन और ऑड जो ग्रुप करा है उसकी जगह भी एक्स और इसकी जगह भी एक्स, क्या परेशानी। और यहां पे राइट हैंड साइड में क्या है, तो टू की पावर एन है। अब एक्स और एक्स आ गया है दो बार, एक्स और एक्स आ गया है दो बार, तो यहां पे मैं टू एक्स की वैल्यू टू की पावर एन लिख दूं। बोलो भाई इसमें दिक्कत है क्या? नहीं है सर। तो टू एक्स की पावर, टू एक्स की वैल्यू टू की पावर एन के इक्वल है। अब ये जो टू है सर इधर मल्टीप्लाई में है तो उस तरफ भेजोगे तो डिवाइड में जाएगा, यानी कि एक्स की वैल्यू आ जाएगी टू की पावर एन डिवाइडेड बाय टू। गलत बोला क्या? नहीं सर। अरे सर कमाल हो गया, टू की पावर एन टू की पावर वन, अरे टू जो है टू की पावर क्या है, वन है। सर हम बचपन से पढ़ते आए हैं, क्या पढ़ते आए हैं, अगर ए की पावर एम हो ए की पावर एन हो तो सर आंसर लिख देते हैं ए की पावर एम माइनस एन। बोलो पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? पढ़ा है सर। तो यहां पे भी सर देखिए ना बेस सेम है तो पावर्स को सब्सट्रैक्ट कर दीजिए। तो सर यहां पे आप सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू आ जाएगी टू की power n minus one. X की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू की पावर एन माइनस वन।
और आपका x था कौन? तो सर ऑड वाले और इवन वाले। तो यहाँ पे एक्चुअली हमने ऑड और इवन का सम निकाल लिया। सुनिए, आपने x की वैल्यू 2 की पावर n minus one निकाली है, तो आपका जो ऑड वाला था nc1, फिर आपका जो nc3, आपका जो nc5, ये जो आपके ऑड वाले भाई साहब थे, इन सब का सम x आया और x की वैल्यू अपन ने कितनी निकाली? 2 की पावर n minus one निकाली। ऐसे ही अगर मैं इवन वालों की बात करूं, यानी कि nc0, फिर आपके पास nc2, फिर आपके पास nc4, इन सब का सम भी x था और x की वैल्यू हमने 2 की पावर n minus one निकाली। तो यहां पे सर हमने दो और रिजल्ट बना लिए, दूसरा नहीं, मैं तो इसको नंबर तीसरा बोलूंगा और मैं इसको नंबर चौथा बोलूंगा। चार रिजल्ट्स आपके सामने मैंने प्रूव किए हैं, मैं आपको दिखा देता हूं कैसे प्रूव किए हैं, वो तो मैंने भैया समझा दिया, क्या क्या प्रूव किया है ये दिखा देता हूं। तो कहानी अपनी यहां से शुरुआत हुई थी, ये अपना सबसे पहला रिजल्ट प्रूव किया अपन ने कि ये होता क्या है, कैसे प्रूव किया देख लो, ए की जगह वन डाल के, बी की जगह वन डाल के। जब पहला हो गया फिर अपन दूसरे में आए तो ए की जगह वन, बी की जगह माइनस वन, और यहां पे ये दूसरा रिजल्ट प्रूव हुआ है जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है सर, जो कि हमें बताता है ऑड वालों और इवन वालों का सम क्या होता है, सेम होता है। और सर जब दूसरा रिजल्ट आपने प्रूव कर दिया तो फिर सर दोनों की वैल्यू x लेके आपने पहले रिजल्ट की मदद से यहां पे तीसरा और चौथा रिजल्ट भी क्या कर दिया, प्रूव कर दिया। तो इतनी कहानी दिमाग में बिठानी पड़ेगी मेरे दोस्त, क्योंकि एग्जाम में वो ये पूछते हैं, ये डायरेक्ट वो पूछते हैं, इसीलिए इतनी मेहनत से मैंने सिखाई है। अब सर इतनी कहानी तो दिमाग में थोड़ी सी फिट हुई थी, फिर सर ने बोला कि कुछ और रिजल्ट्स हैं उनको भी देख लेते हैं। चलिए, तो हमारे पास कुछ और रिजल्ट हैं, बढ़िया रिजल्ट्स हैं, मजा आएगा पढ़ के उनको। चलिए उन रिजल्ट्स की अपन यहाँ पे बातें कर लेते हैं एक एक करके, वीडियो खत्म हो जाएगी, ज्यादा बड़ी नहीं है बट इंपॉर्टेंट है, आ जाइए। तो सर वापस से बाइनोमियल की कहानी जब भी होती है तो शुरुआत जनरल फॉर्म से ही होती है। कहां से शुरुआत होती है भाई? हमेशा बाइनोमियल जब भी आप पढ़ते हो तो शुरुआत आप जनरल फॉर्म से ही करते हो। तो अभी भी हम शुरुआत वापस से कहां से करेंगे सर? वापस से हम शुरुआत करेंगे जनरल फॉर्म से। जनरल फॉर्म इसीलिए ध्यान रखना बहुत जरूरी है, और मैंने आपको बेस्ट तरीका बताया था उसको ध्यान रखने के लिए कि एक की पावर घटानी है दूसरे की पावर चढ़ानी है, तो उस हिसाब से अगर आप जाओगे तो हमेशा जनरल फॉर्म आपके दिमाग में बैठा रहेगा। और जैसे अपन ने एनालिसिस करके पढ़ा था इंट्रोडक्शन वीडियो में, उस हिसाब से भी दिमाग में बातें बैठेंगी। चलिए आइए जनरल फॉर्म वापस से लिखते हैं, फिर अपन एक और रिजल्ट डिराइव करेंगे। मान लीजिए ऐसा है a प्लस बी की पावर n, यही होता है, तो क्या आंसर मिलता है अपने को? अपने को आंसर मिलता है एन सी जीरो, ए की पावर n, b रहता नहीं है, फिर रहता है एन सी वन, ए की power n minus one, b की पावर क्या आता है, वन आता है, फिर आता है एन सी टू, ए की पावर क्या आता है भाई, एन माइनस टू आता है और b की पावर टू आती है, और फिर रहता है अपने पास एन सी थ्री और a की पावर n minus three आती है, b की पावर थ्री आती है, और ऐसे ही अगला जो आ जाता है वो आ जाता है एन सी फोर। अब कितने लिखूं मैं, लिखता लिखता मैं थक जाऊंगा। लास्ट टर्म जो आता है वो क्या आता है, मैं लास्ट टर्म लिखता हूं। लास्ट टर्म आता है अपने पास एन सी एन बी की पावर एन। तो कुछ ऐसा सिचुएशन रहता है, आपने देखा होगा। वापस से बच्चों हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन करेंगे। आपने इतना तो रियलाइज किया होगा कि सर जितने भी रिजल्ट्स डिराइव कर रहे हैं आपके जनरल फॉर्म से डिराइव कर रहे हैं और सब्स्टिट्यूशन की मदद से डिराइव कर रहे हैं। तो चलिए वापस से सब्स्टिट्यूशन करेंगे। यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन ऐसा होगा कि सर ए की जगह आप वन डाल दीजिए और सर बी की जगह आप एक्स डाल दीजिए। क्या सब्स्टिट्यूशन किया हमने बच्चों, अच्छे से ध्यान से देखो। ए की जगह वन डाल दीजिए और बी की जगह आप क्या डाल दीजिए, एक्स डाल दीजिए। हमने डाल दिया। चलिए इनपुट कर देते हैं। ए की जगह हमने यहाँ पे डाला है वन और बी की जगह हमने डाला है यहाँ पे एक्स, और ये वैल्यू ऊपर क्या है, ऊपर आपके पास वैल्यू एन है। कोई परेशानी है क्या? तो जहां जहां ए है वहां वहां वन डलेगा, जहां जहां बी है वहां वहां एक्स डलेगा। दिक्कत है कहीं नहीं? चलो आओ डालें। तो ये हो जाएगा एन सी जीरो, ए की जगह वन। देखो यार इतना तो अभी तक समझ चुके हो कि वन पे अगर कोई पावर आती है तो वो चीज़ खत्म हो जाती है। तो अगर मैं ए की जगह वन डालूं और वन की पावर एन करूं तो वो चीज़ लिखने का कोई मतलब नहीं है। तो मैं यहाँ पे वन की पावर एन लिख के टाइम पास आपका नहीं करूंगा, ठीक है, मैं उस चीज़ को हटा ही दूंगा। अगले में आइए तो यहां से कुछ नहीं मिलेगा, एन सी जीरो मिलेगा। ऐसे ही यहाँ पे बच्चों एन सी वन है। अगर मैं यहाँ की बात करूं तो ए की पावर एन माइनस वन है, सही है, तो वापस से वन की power n minus one, nothing special. लेकिन यहाँ पे बी की पावर वन है, बी कितना है सर, एक्स है, तो सर एक्स की पावर वन, एक्स की पावर वन का मतलब क्या है, आपको एक्स मिलेगा, तो यहाँ पे एन सी वन एक्स मिल जाएगा अगला टर्म। ऐसे ही अगले टर्म की बात करूं मैं तो यहाँ पे देखिए एन सी टू मिलेगा। देखिए ए की पावर एन माइनस टू है, वन की power n minus two, nothing important, लेकिन बी पे पावर टू है और बी अपना एक्स है, तो यहां से हमें एक्स स्क्वायर मिलेगा। ऐसे ही अगले टर्म की बात करें अपन तो यहां पे एन सी थ्री है, ए की पावर एन माइनस थ्री है, यानी कि वन की पावर एन माइनस थ्री है। बच्चों अभी तक तो अपन कहानी समझ चुके हैं, लेकिन यहां पे बी की पावर थ्री है, भैया बी तो एक्स है, तो यहां पे क्या आ जाएगा, एक्स क्यूब आ जाएगा। ऐसे ही चीजों को अपन कुछ और टर्म्स तक लिख लेते हैं। चलिए देखिए थोड़े से और लिख लें, आ जाइए आ जाइए। तो भैया एन सी थ्री आ गया। बच्चों ऐसे ही अगला टर्म लिखोगे, पैटर्न तो आप समझ ही चुके हो, एन सी फोर। देखो ना पावर क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। पहले यहाँ पे x था नहीं, x की पावर वन, x की पावर टू, x की पावर थ्री, तो अगले टर्म में क्या आ जाएगा, x की पावर फोर आ जाएगी। ऐसे ही यहाँ पे आप एन सी फाइव लिखेंगे तो x की पावर क्या आ जाएगी, फाइव आ जाएगी। तो ऐसा आप लिखते जाएंगे। लास्ट टर्म क्या आएगा, last term N C N, x की पावर एन आ जाएगा। तो अगर मैं लास्ट टर्म यहाँ पे लिखूं तो लास्ट टर्म, चलो इस टर्म को हटा देता हूँ, फिर लास्ट टर्म अगर मैं लिखूंगा तो मैं लिखूंगा एन सी एन, एक्स की पावर क्या लिख दूंगा मैं, एन लिख दूंगा। ऐसा बढ़िया सा एक रिजल्ट बनता है। तो ये रिजल्ट भी बच्चों ध्यान रखना पड़ेगा, बहुत काम का रिजल्ट है, काम अपने को आता है, ठीक है, बहुत काम का रिजल्ट है, ध्यान रखेंगे, भूलेंगे नहीं। क्लियर है बातें, परेशानी तो नहीं? हाँ, इसको थोड़ा सा आप सॉल्व कर सकते हैं कैसे, तो अगर आप चाहें तो देखिए क्या करना है, इधर सुनिए सुनिए सुनिए, वन प्लस एक्स की पावर एन है, इधर देखिए अगर आप एन सी जीरो को सॉल्व करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, वन मिलेगा। सर अगर एन सी वन को सॉल्व करेंगे तो आपको एन मिलेगा, तो ये वन प्लस एन एक्स हो जाता है। सर अगर N C two x square को आप सॉल्व करेंगे तो आपको पता है कितना मिलेगा, मैं बताता हूं, n multiplied by n minus one divided by two factorial मिलेगा। तो थोड़ा सा इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हो आप चाहो तो। ऐसे ही N C three x cube को आप सॉल्व करोगे तो ये आपको मिलेगा n multiplied by n minus one multiplied by n minus two divided by three का फैक्टोरियल और यहाँ पे एक्स क्यूब, ठीक है। तो आप चाहें तो इसको ऐसा दिखा सकते हैं, वो आपकी शक्ति श्रद्धा पे है। मैं तो इसको ऐसे भी ध्यान रख लेता हूं, और क्योंकि मैं एनसीआर को सॉल्व करना जानता हूं तो मैं इसको ऐसे भी बना के दिखा सकता हूं, मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है। पर हां, ये दोनों ही रिजल्ट्स इंपॉर्टेंट हैं, तो अगर ये दोनों ही रिजल्ट्स आपके दिमाग में रहते हैं तो भैया बहुत खुशी की बात है, बहुत ज्यादा अच्छी बात है, ठीक है, परेशानी कहीं पे नहीं। चलिए तो बच्चों, इतनी कहानी अगर सेट हो चुकी है, दिमाग में समझ में आ चुकी है, तो मेरे पास एक और रिजल्ट है आपको याद करवाने के लिए, जिसको मैं अगले पेज में प्रूव करवाता हूं, और ये लास्ट रिजल्ट है, फिर कहानी अपन खत्म करेंगे। देखना जरा, आ जाओ। तो अपने पास क्या था, अभी अभी अपन ने वन प्लस एक्स की पावर एन के लिए रिजल्ट बनाया था। क्या बनाया था, ये ऐसा बनाया था सर, एन सी जीरो, फिर था सर अपने पास एन सी वन एक्स की power one, N C two x की पावर टू। बेसिकली रिजल्ट अपन ने कुछ ऐसा बनाया था कि जो नंबर नीचे रहता है, मतलब जैसे वन है नीचे तो एक्स पे भी वही पावर चढ़ती है, जैसे नीचे टू है तो एक्स पे वही पावर चढ़ती है, जैसे यहाँ पे एन सी थ्री है तो x पे क्या थ्री चढ़ेगा, यहाँ पे एन सी फोर है तो x पे क्या चढ़ेगा, फोर चढ़ेगा, जैसे एन सी फाइव है तो x पे क्या चढ़ेगा, फाइव चढ़ेगा। ऐसे ही आप आखिरी टर्म तक जाते हैं। आखिरी टर्म को मैं लिख नहीं रहा हूं, वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। आप क्या देख लेंगे, मतलब जनरल पैटर्न समझो, रिजल्ट समझो, बाकी तो हो ही जाएगा। आ जाओ बच्चों, यहाँ पे एक हल्का सा सब्सटीट्यूशन करना है, जहां पे x है वहां पे आज माइनस एक्स रख देंगे, जहां पे x है वहां पे हम क्या रख देंगे, वहां पे हम माइनस एक्स रख देंगे, ठीक है। पूरे इक्वेशन में जहां जहां x है वहां वहां क्या रख दें, माइनस एक्स रख दें। आ जाइए, तो इसका एलएचएस कैसे ट्रांसफॉर्म होगा देखो जरा। यहां पे पहले से क्या था, वन था, प्लस था, बीच में x था, पर सर x की जगह तो आपने बोला है माइनस एक्स रख दो, हाँ गलत थोड़ी बोला है। जहां पे x है वहां पे क्या रख देंगे भैया, माइनस एक्स रख देंगे, तो हमने x की जगह क्या रख दिया, माइनस एक्स रख दिया। ये काम राइट हैंड साइड में भी होगा, तो यहाँ पे एन सी जीरो, यहाँ पे एन सी वन, अरे सर ये इकलौता x तो रख दो भैया माइनस एक्स। अरे सर अगला टर्म है एन सी टू, यहाँ पे सर एक्स स्क्वायर है तो ठीक है ना, यहाँ पे रख दो आप माइनस एक्स का होल स्क्वायर, जहां x वहां माइनस एक्स, ठीक है। सर एन सी थ्री तो ठीक है ना, एन सी थ्री माइनस एक्स का होल क्यूब कर दीजिए, कोई परेशानी नहीं। भाई सर एन सी फोर है तो ठीक है भाई एन सी फोर लिखिए, एक्स की पावर फोर है तो सर माइनस एक्स की पावर फोर कर दीजिए। सर एन सी फाइव है तो ठीक है सर एन सी फाइव कर दीजिए और x की जगह माइनस एक्स की पावर फाइव कर दीजिए। ऐसे ही आप इस चीज को क्या कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। आइए हम इसको सॉल्व करते हैं। सर प्लस माइनस माइनस होता है तो यहां पे एक्चुअली आपको क्या मिलेगा, यहां पे एक्चुअली वन माइनस एक्स की पावर आपको एन मिलेगा। अरे प्लस माइनस माइनस होता है तो वन माइनस एक्स की पावर एन मिला।
सर एन सी जीरो का भी एन सी जीरो ही रहने दीजिए, सॉल्व मत कीजिएगा, बाद में करेंगे। यहाँ पे देखना सर, चलो लास्ट स्टेप में करेंगे, अभी मत करो सर, इसको रहने दो, N C one minus x रहने दो, मत करो सॉल्व, तुम्हारा कितना भी मन करे फिर भी। तुमको वो रूल मालूम है, मैंने अभी बताया था कि नेगेटिव पे अगर इवन चढ़ता है तो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाता है और नेगेटिव पे अगर ऑड चढ़ता है तो नेगेटिव ही रहता है। तो माइनस एक्स पे होल स्क्वायर चढ़ा यानी कि इवन चढ़ा तो वो पॉजिटिव ही रहेगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे एक्स स्क्वायर ही रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। यहाँ पे सर क्या है, यहाँ पे सर फिर एन सी थ्री है, सर यहाँ पे नेगेटिव पे ऑड चढ़ा है मतलब थ्री चढ़ा है, तो माइनस एक्स क्यूब को पता है आप क्या लिख दीजिए, माइनस एक्स क्यूब, आप इसको ऐसा लिखिए। तरीका समझिए मैंने क्या किया, पहले माइनस एक्स का होल क्यूब था, लेकिन मैंने क्या बोला भैया ऑड पावर है तो नेगेटिव बाहर आएगा, तो अभी क्यूब जो है वो एक्स पे है और नेगेटिव क्या है बाहर है, भैया दोनों चीजें अलग है। देखो जरा यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर माइनस एक्स है और फिर होल क्यूब है, और इसको सॉल्व कैसे किया है, माइनस को बाहर लाया, हाँ ब्रैकेट फिर से लगाया है लेकिन एक्स का अलग से होल क्यूब किया। तो इस चीज को डिफरेंट वे में लेना है, सेम वे में नहीं लेना है, और इतने बच्चे आप नहीं है कि इसको नहीं समझ सकते हैं। यहाँ पे एन सी फोर है सर, नेगेटिव पे एक्स की पावर फोर, सर इसका कोई मतलब नहीं, हटा दीजिए। सर यहाँ पे एन सी फाइव है, सर यहाँ पे भी वही चीज होगी, सर एन सी फाइव बनेगा, माइनस पे ऑड है तो सर पहले माइनस बाहर निकाल लो और एक्स की पावर क्या कर दो सर, सिर्फ और सिर्फ फाइव कर दो, और ऐसे बहुत सारे टर्म्स आएंगे, समझ गए हो। अब देखो जरा इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे अपन, वन माइनस एक्स की पावर सर एन है, सर यहाँ पे आप एन सी जीरो रहने दीजिए, सर यहाँ पे देखिए सर यहाँ पे कमाल हो गया sir, sir plus minus minus आ गया, इधर देखो इधर प्लस माइनस माइनस, और यहाँ पे एन सी वन है और यहाँ पे इकलौता क्या है एक्स है, समझ आया। अब यहाँ पे देखो यहाँ पे तो यार कुछ कोई इशू नहीं है, तो यहाँ पे अपन रहने देंगे एन सी टू रहने देंगे, और एक्स की पावर क्या आ गई, एक्स की पावर टू यानी कि स्क्वायर आ गई, तो अपन ने रहने दिया। यहाँ पे देखना जरा प्लस माइनस माइनस आ गया और फिर यहाँ पे एन सी थ्री आ गया और एक्स की पावर क्या आ गई, थ्री आ गई। देखो प्लस माइनस माइनस, इसीलिए मैंने माइनस बाहर ले आया था। ऐसे अगले टर्म में देखिए यहाँ पे एन सी फोर है और एक्स की पावर क्या है भाई आपके पास फोर है। यहाँ पे देखिए प्लस माइनस सर माइनस आ गया और एन सी फाइव बन गया और एक्स की पावर क्या बन गया, फाइव बन गया। तो कुछ इस तरीके से अपन चल रहे हैं। आप यहाँ पे पैटर्न अगर सीखेंगे तो मजा आ जाएगा बच्चों। पैटर्न ऑब्जर्व करने की कोशिश करो आप लोग, मैं तो बता ही दूंगा। देखो पैटर्न देखो, जहां पे ऑड है वो वाला, सॉरी जहां पे इवन है नीचे वो टर्म पॉजिटिव है। देखो जैसे N C two x square, इतना तो अपने को मालूम है, जो नंबर नीचे आता है वेरिएबल पे भी वही नंबर आता है। यहाँ पे जैसे तीन आया तो वेरिएबल पे भी तीन आया, यहाँ पे जैसे चार आया तो वेरिएबल पे भी चार आया, यहाँ पे जैसे पांच आया तो वेरिएबल पे भी पांच आया। अब बाकी टर्म को देख लो जरा, जो ऑड वाला है जहां पे आपका आर ऑड है वो टर्म पॉजिटिव रहेगा, N C zero R zero मतलब ऑड पॉजिटिव, एन सी वन नीचे वाला नंबर और सॉरी इवन रहेगा वहां पे पॉजिटिव रहेगा, so sorry for that. N C zero आपका आर जीरो इवन है तो पॉजिटिव है, NC1 आपका आर हो गया वन यानी कि ऑड है तो क्या आ गया नेगेटिव। यहां देखिए NC2 again even तो पॉजिटिव, NC3 again odd तो नेगेटिव, NC4 even तो पॉजिटिव, NC5 odd तो नेगेटिव। तो कुछ इस तरीके से आपका वन माइनस एक्स की पावर n का एक्सपांशन जो है आपके सामने आता है, ठीक है। अब यहां पे और सुन लीजिए, ये एक्सपांशन समझ गए हो तो अच्छा, इसको थोड़े से और तरीके से दिखा सकते हो, जैसे अपन ने उसको किया था सॉल्व कि NC0 को सॉल्व करोगे तो वन मिलेगा, NC1 को सॉल्व करोगे तो n मिलेगा, NC2 को सॉल्व करोगे तो n into n minus one divided by two factorial और यहां पे आपको x square मिलेगा। भाई NC3 को सॉल्व करोगे तो n into n minus one multiplied by n minus two divided by three factorial x cube मिलेगा। तो ऐसे भी आप रिजल्ट ध्यान रख सकते हैं, जैसे आप चाहें वैसे आप रिजल्ट ध्यान रख सकते हैं। तो यहाँ पे दो रिजल्ट आपको मैंने सिखाए, एक तो ये वाला जो ऊपर लिखा है, एक ये वाला जो यहाँ लिखा है और एक ये वाला जो यहाँ लिखा है, तीन हो गए, और एक वही रिजल्ट का एक और दूसरा फॉर्म यहाँ पे। तो ये कुछ रिजल्ट्स हैं जो आपके एग्जाम में काम आते हैं, इनफैक्ट वो डायरेक्ट प्रूव करने को भी आपको बोलते हैं, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चलिए, इतनी बातें क्लियर हैं, कहीं कंफ्यूजन है क्या? नहीं। अच्छा, पता है एग्जाम में एक और चीज आती है जो अभी मैं करवाऊंगा तो नहीं, पर आने वाले वीडियोज में जरूर आपको बताऊंगा। जस्ट अ सेकंड आपको समझाऊं कि क्या होता है। देखिएगा, एक आता है कि भैया इस चीज को भी प्रूव करके दिखाओ। किस चीज को? वन प्लस एक्स की पावर एन और वन माइनस एक्स की पावर एन, इसको भी हमें क्या करके दिखाओ, सॉल्व करके दिखाओ। तो ये चीज मैं आपके लिए थोड़ा सा होमवर्क डाल देता हूं, देखिएगा सुनिएगा भैया, वन प्लस एक्स की पावर एन तो मैंने आपको सॉल्व करके बता दिया, मैंने आपको वन माइनस एक्स की पावर एन भी सॉल्व करके बता दिया, तो अब दोनों को क्या कर दो, दोनों को ऐड कर दो, आप इसका रिजल्ट प्रूव कर सकते हो। तो यही कुछ रिजल्ट्स थे जो binomial theorem में बच्चों इंपॉर्टेंट है और जो कि मुझे इस वीडियो में आपको सिखाने थे और जो मैंने सिखाए। मैं ये नहीं कहूंगा कि इनके अलावा रिजल्ट्स नहीं होते हैं, पर हाँ जितने बेसिक हो सकते थे वो बेसिक रिजल्ट्स तो मैंने आपको सिखाए हैं। तो सर बाकी की थ्योरी अब कब पढ़ेंगे? नहीं पढ़ेंगे, अब सीधा क्वेश्चन पे आएंगे। हाँ जी, डायरेक्ट हम क्वेश्चंस पे आएंगे, क्योंकि बाकी की जो बची थ्योरीज है, बाकी की जो बची रिजल्ट्स हैं, वो बच्चों क्वेश्चन के माध्यम से हम समझेंगे और जो ज़्यादा सही है। मैं अगर ज़्यादा थ्योरी आपको पढ़ाता जाऊंगा ना तो आपका सर एक पल को लगेगा कि यार कितनी चीज़ें याद रखेंगे, कितनी चीज़ें याद रखें, कितनी चीज़ें पढ़ें, इसीलिए मैं अब और ज़्यादा थ्योरी में नहीं घुसूंगा। जो बेसिक थ्योरी मैं करवा सकता था वो बेसिक थ्योरी मैंने आपको यहाँ पे करवा दी है। अब आएंगे क्वेश्चन, और जो बची हुई थ्योरी है, जो थोड़ी टफ लेवल की थ्योरी रहती है, मिडिल टर्म निकालना, पीछे से टर्म निकालना, या फिर जैसा एक रिजल्ट मैंने वहां पे दिखाया था उस रिजल्ट को प्रूव करना, तो वो सारी चीजें जो हैं अगली वीडियो के लिए। अब मालूम है, अब मैं आपके लिए क्वेश्चंस लाऊंगा और मामूली साधारण क्वेश्चंस नहीं लाऊंगा, बहुत बढ़िया अच्छे और बहुत सारी वेराइटी के क्वेश्चन लाऊंगा। ऑलमोस्ट 40 तो सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स मैं आपको करवाने वाला हूं तीन चार पार्ट में, ऑलमोस्ट 40 एग्जाम्पल्स करवाऊंगा तीन चार पार्ट में डिवाइड करके, और उसमें हर एक पॉसिबल वेराइटी ऑफ क्वेश्चन बच्चों मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। ये मेरा आपको प्रॉमिस है।
तो ये मत सोचिएगा अरे सर आपने तो एकदम बेसिक थ्योरी पढ़ा के हमको निपटा दिया, ऐसा नहीं है। मैंने आपको पिछली वीडियो में पहले बाइनोमियल समझाया होता क्या है और वो बहुत बढ़िया तरीके से समझाया। यहाँ पे कुछ रिजल्ट सिखाए जो कि इंपॉर्टेंट है। अब इतनी अगर आप कहानी सीख चुके हैं ना तो आप क्वेश्चन करने के लिए तैयार हैं। तो आप थ्योरी पे टाइम वेस्ट ना करते, अपन क्वेश्चंस आएंगे, क्वेश्चंस लाएंगे और उसमें जो नई नई बातें आएंगी उनको अपन क्वेश्चन के साथ जोड़ते जाएंगे, सिखाते जाएंगे और आप उसको नोट डाउन करते चलिएगा। भाई चैप्टर कंप्लीट होगा, बहुत अच्छे से होगा, पर्सनल गारंटी है मेरी। चलिए एंड करते हैं इस वीडियो को बच्चों। तो जाते जाते यही बताना चाहूंगा कि Magnet Brains पे, अच्छा अगली वीडियो का सर टारगेट तो बताओ, क्वेश्चंस, ठीक है, क्वेश्चंस लेके आएंगे अपन अगली वीडियो में। तो Magnet Brains पे आप वीडियो, यूट्यूब चैनल, इसके वेबसाइट, साथ में आप इसके मोबाइल एप्लीकेशन पे फ्री ऑफ कॉस्ट देखते हैं। बुक्स और ई बुक्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी इतने सारे कोर्सेस आप Magnet Brains पे एंजॉय करते ही हैं, high quality education Magnet Brains आपको प्रोवाइड करती ही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा एक और बात, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, जितना हो सके वीडियो को करिए आप शेयर। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में जहां पे हम क्वेश्चंस की शुरुआत करेंगे binomial theorem की। Till then keep studying from Magnet Brains, stay tuned at Magnet Brains and take care of yourself.